नमस्कार, News India देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ नीतू गुप्ता। जश्न आजादी, राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली में 15 अगस्त को राष्ट्रीय पर्व स्वतंत्रता दिवस मनाने की जोरदार तैयारियां की जा रही है। स्वतंत्रता दिवस समारोह से पहले लाल किले पर सशस्त्र बलों के फुल ड्रेस रिहर्सल की गई। वहीं दिल्ली में जमीन से आसमान तक अभूतपूर्व सुरक्षा का कड़ा बंदोबस्त भी किया गया। लाल किला और राजघाट के साथ राजधानी के चप्पे चप्पे पर दिल्ली पुलिस नजर बनाए हुए है। दिल्ली पुलिस ने कड़े सुरक्षा इंतजाम के साथ गश्त और वाहनों की जांच तेज कर दी है। तो जश्न आजादी की तैयारी चल रही है, ऐसे में News India की टीम भी अलग अलग जगहों पर पहुंची। ऐसे में News India की टीम ने गौतम बुद्ध नगर के अपर पुलिस आयुक्त आनंद राव कुलकर्णी से 15 अगस्त की सुरक्षा और महिला सशक्तिकरण को लेकर खास बातचीत की है। क्या कुछ उन्होंने कहा है, सुनवाएंगे।
नमस्कार, आप देख रहे हैं News India, आपके साथ मैं हूं निदा अहमद।
नमस्कार, मैं हूं आपके साथ दीपिका सिंह। तो 15 अगस्त की तैयारियां कैसे चल रही हैं और इसके साथ आज हमारे साथ बहुत खास अतिथि हमारे साथ जुड़े हुए हैं। हमारे साथ आनंद कुलकर्णी जी हैं जो कि ज्वाइंट सीपी हैं। सर, ये बताइए कि तैयारियां जो 15 अगस्त को लेकर की गई हैं वो कैसी हैं, स्पेशली यदि हम नोएडा की बात करते हैं तो।
पंद्रह अगस्त को लेके सभी थाना प्रभारियों को, सभी जोन्स को अलर्ट किया गया है और वाइड स्प्रेड चेकिंग के अभियान चलाए जा रहे हैं, जिसमें होटल, ढाबे और जो सराय होते हैं, ऐसे प्लेसेस जहां आउटसाइडर विजिटर्स आने की संभावना होती है, ऐसे सभी स्थानों का कल से ही एक व्यापक स्तर पे चेकिंग किया जा रहा है। और जो बाहर के लोग हैं, किराएदार हैं, उनका भी सत्यापन पिछले कई दिनों से हम लोग कर रहे हैं। इसके अलावा आज शाम से ही जो व्हीकल्स है, बॉर्डर्स सभी हमारे जो नोएडा डिस्ट्रिक्ट के बॉर्डर्स है उनको सील किया जाएगा, वहाँ बैरियर लगा के चेकिंग होगी, आउटसाइडर्स व्हीकल की भी चेकिंग होगी और पूरी तरह से हम लोग पंद्रह अगस्त के लिए तैयार है। इसके अलावा जो मॉल्स है, जो हमारे इम्पोर्टेंट इंस्टॉलेशंस है, वहाँ पे भी एएस चेक और पुलिस का मूवमेंट रहेगा, विजिबिलिटी पुलिस की बढ़ी हुई रहेगी, अतिरिक्त फोर्स डिप्लॉय किया गया है, कुछ क्यूआरटीज़ भी हमने एडिशनल आइडेंटिफाई करके स्ट्रैटेजिक लोकेशन पे डिप्लॉय की गई।
बिल्कुल, क्योंकि दीपिका और मैं निदा हम लोग आए हैं तो जाहिर सी बात है कि महिला सशक्तिकरण के बारे में आपसे सवाल ज़रूर होगा, क्योंकि नोएडा में जिस तरीके से अगर क्राइम के ग्राफ को देखें और साथ ही साथ दिल्ली से बिल्कुल सटा हुआ इलाका है, हाईटेक सिटी माना जाता है, महिला सशक्तिकरण के बारे में आप क्या कहेंगे?
महिला सशक्तिकरण को लेके एक हमारी जो विंग है जो डीसीपी वुमेन के अंडर काम करती है, डीसीपी महिला सुरक्षा, वो इसकी नोडल ऑफिसर है। इसमें कई सारे इनिशिएटिव्स चल रहे हैं, ऑनगोइंग्स है, जिसमें सबसे पहले तो इन्वेस्टिगेशन जो है, जो भी महिला अपराध है उनको तत्परता से रजिस्ट्रेशन और इन्वेस्टिगेशन की हमारी सिस्टम है, इसको हम लोग लगातार स्ट्रेंथन कर रहे हैं। इसके अलावा शहर में पेट्रोलिंग को और मजबूत किया गया है। उसके दृष्टिकोण से हमने कुछ मोबाइल स्वयं सिद्धा के नाम से चलाए हैं। ये लगभग 120 मोबाइल पार्टीज रहती है जो कि मोबाइल रहती है, जिसमें महिला कर्मचारी ही रहते हैं, वो सभी जगहों पे मौजूद रहते हैं। तीसरा जो हमारा इनिशिएटिव है, महिला डेस्क सभी थानों पे बनाए गए हैं, जो स्पेशली महिला अपराध के प्रति उनको संवेदनशील करके ट्रेन किया गया है। वो जो भी महिला अपराध है उनके बारे में कार्रवाई करते हैं और समय से कार्रवाई सुनिश्चित करते हैं, जिसमें दहेज उत्पीड़न के भी केसेस आते हैं, जिनको काउंसलिंग के माध्यम से भी हल करने का प्रयास किया जाता है। रजिस्ट्रेशन को भी इम्प्रूव करने की कोशिश की जाती है। इसके अलावा जनपद में पिंक बूथ बनाए गए हैं, जो कि जो महिला बाहर आती है ऐसे प्लेसेस, पार्क्स, मॉल, उन स्थानों पे इनका अधिकतर लोकेशन रखा गया है, जहाँ पे महिलाओं के साथ कुछ घटना होने की संभावना होती है, वो वहाँ पे आसानी से अपनी कंप्लेंट दर्ज कर दर्ज कर सकते
इन सब कोशिशों के बाद महिला अपराध में कमी आई?
हैं। निश्चित रूप से कमी आई है। साथ ही साथ ये भी कोशिश किए जा रहे हैं कि जो भी अपराध आ रहे हैं उनका शत प्रतिशत रजिस्ट्रेशन हो, क्योंकि जब तक हम अपराध को रजिस्टर नहीं करेंगे तब तक हम इसमें कमी भी नहीं ला सकते हैं। तो हमारे लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव से हम सभी अपराधों का रजिस्ट्रेशन पे फोकस रखा है और इन अपराधों को जल्दी चार्जशीट करके ट्रायल की दिशा में भी प्रयास हो रहे हैं और इधर कुछ दिनों में, महीने भर में ही हमने काफ़ी केसेस में कन्विक्शन भी अचीव किया है।
बिल्कुल, हमारी जो मैम है वो खुद ही, हम लक्ष्मी जी की बात करते हैं, लक्ष्मी सिंह की, वो खुद महिला लेडी सिंघम उनको कहा जाता है। देखिए, ये भी हमने देखा है कि नोएडा जो है हाईटेक सिटी है और न सिर्फ जब हाईटेक सिटी हो जाती है तो अपराध का ग्राफ जो होता है वो भी हाईटेक हो जाता है। अपराधी जो होते हैं हाईटेक तरीके से अपराध की घटनाओं को अंजाम देते हैं। क्या इस बाबत कुछ नया, कुछ अलग तरीके से उनको पकड़ने की कुछ मुहिम हो आपकी? हालांकि ये बहुत यूँ कहें गोपनीय होता है, लेकिन इस हिसाब से क्या लगता है आपको?
इसमें एक तो हम लोगों ने शहर में ऑपरेशन दृष्टि के अंतर्गत सीसीटीवी इंस्टॉलेशन का एक ड्राइव चलाया है, जिसमें ऐसे सभी स्थान आइडेंटिफाई किए गए हैं जहां पे ये हॉटस्पॉट भी है जो महिला अपराध से दृष्टिकोण से है हमारे, ऐसे हॉटस्पॉट आइडेंटिफाई करके वहां पे एक ड्राइव के अंतर्गत सीसीटीवी लगाने का कार्य चल रहा है।
जी जी
अब तक जनपद में लगभग 5000 से भी अधिक कैमरे हमने इंस्टॉल किए हैं और इसमें हमारा टारगेट है कि हर जोन में, जो हमारे तीन जोन में, प्रत्येक जोन में दस हज़ार कैमरे लगाने का टारगेट टारगेट है। कुल तीस हज़ार कैमरे हम इसमें इंस्टॉल करेंगे। और दूसरा एक हमारा जो ड्राइव है वो जियो स्पेशल क्राइम मैपिंग के संबंध में है, जिसमें क्राइम मैपिंग और पुलिसिंग, एक प्रेडिक्टिव पुलिसिंग के तहत हम लोग इंटीग्रेट करने करेंगे और उसमें कार्रवाई करेंगे।
बिल्कुल, देखिए अब तो नया नोएडा विकसित होने वाला है, ठीक है। अब उस नए नोएडा के लिए भी आपको कहीं ना कहीं जो तैयारियां हैं वो भी अलग लेवल पे जाएंगी, क्योंकि अब जो आकार है वो बढ़ता जा रहा है।
ये इसका असेसमेंट हो रहा है लगातार और आप देख रहे होंगे कि विगत कुछ दिनों में नए थाने भी सृजन हुआ है और और भी थानों के प्रस्ताव हमारी पाइपलाइन में है, जिसको हम लोग जल्दी ही स्ट्रीमलाइन करेंगे। और number of mobile patrolling vehicles को भी बढ़ाया गया है और कुल हम कुल मिला के हम लोग टेक्नोलॉजी का यूज़ करते हुए आगे बढ़ रहे हैं।
एक आखिरी सवाल और, जब खुद नोएडा पुलिस कमिश्नर महिला हो तो ऐसे में जो महिलाएं अपनी फरियाद लेकर के आती हैं उन्हें इस चीज़ का बेनिफिट मिलता है या फिर बराबर रहता है?
नहीं, आपने देखा होगा निश्चित रूप से बेनिफिट मिलता है और जो हमारी सीपी मैम है वो महिलाओं के अपराध के प्रति बहुत संवेदनशील रहती है और जहाँ पे इसमें लापरवाही हुई है उनके द्वारा कठोर कार्रवाई भी की है और ये इंश्योर किया है कि जो पीड़ित व्यक्ति है उसको न्याय मिल सके।
बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया News India से बातचीत करने के लिए। तो ये थे आनंद कुलकर्णी साहब जो कि बता रहे थे कि कैसे नोएडा में महिला अपराध को रोकने के लिए तमाम तैयारियां नोएडा प्रशासन की तरफ से की जा रही हैं।
और बिल्कुल इसके साथ साथ ये भी उन्होंने बताया कि अब नया नोएडा विकसित हो रहा है, तो जाहिर सी बात है कि अब और भी काम करना होगा और काम करने के साथ साथ नई तकनीक का इस्तेमाल करना होगा, क्योंकि न सिर्फ नोएडा हाईटेक सिटी है, अपराध हाईटेक है, तो तकनीक भी हाईटेक इस्तेमाल की जाएगी। तो आप देखते रहिए News India.
तो पूरा देश 77वां स्वतंत्रता दिवस मना रहा है। लाल किले पर समारोह का हिस्सा बनने के लिए देश भर से अलग-अलग पेशों से जुड़े 1800 लोगों को उनके जीवन साथी के साथ विशेष अतिथि के रूप में आमंत्रित किया गया है। पीएम narendra modi कल लाल किले पर राष्ट्रीय ध्वज फहराएँगे और इस ऐतिहासिक स्मारक की प्राचीर से राष्ट्र को संबोधित करेंगे। ऐसे में News India संवाददाता अली शरर ने ग्राउंड जीरो पर जाकर आजादी के जश्न की तैयारियों का जायजा लिया।
राजधानी दिल्ली में 77वें स्वतंत्रता दिवस को लेकर की पूरी तरह तैयारी कर ली गई है। प्रधानमंत्री narendra modi लाल किले से अपने भाषण को संबोधित करेंगे। इस वक्त हम लाल किला इलाके में मौजूद हैं। मैं कहूँगा अपने सहयोगी राम नरेश को तस्वीरों में दिखाएं, देख सकते हैं पूरी तरह से पुलिस ने छावनी में तब्दील कर रखा है। यहाँ सबकी ड्यूटियाँ लगाई जा राजधानी दिल्ली में लाल किले के बाद हम यानी News India की टीम आप पहुंची है इंडिया गेट पर। इंडिया गेट दिल्ली का वो स्थान है जहां देश नहीं बल्कि दुनिया भर से पर्यटक उस स्थान को देखने के लिए आते हैं जो अपना आप में अद्भुत है। मैं कहूँ अपने सहयोगी से वो तस्वीरों में दिखाएं, आप देख सकते हैं मेरे पीछे इंडिया गेट है। इसी इंडिया गेट को 15 अगस्त के मद्देनज़र पूरी तरह से बैरिकेडिंग किया हुआ है, किसी को भी अंदर जाने की अनुमति नहीं है। दिल्ली पुलिस की स्पेशल जवान यहाँ विदाउट यूनिफॉर्म में मौजूद हैं। किसी भी तरह की कुछ चूक ना हो इसके लिए विशेष यहाँ पर टीम लगाई गई है। सीसीटीवी की निगरानी में ये पूरी तरह मॉनिटरिंग किया जा रहा है। और मैं मेरे पीछे जो स्थान है ये कर्तव्य पथ है, ये सीधा राष्ट्रपति भवन की तरफ जाता है, लेकिन इस इलाके को भी पूरी तरह से प्रतिबंधित कर दिया गया है, किसी को भी अंदर जाने की अनुमति नहीं है, क्योंकि प्रधानमंत्री narendra modi लाल किले से जनता को संबोधित करेंगे 15 अगस्त को लेकर, इसीलिए पूरी तरह से मुकम्मल तौर से इंतजाम किए गए हैं। लेकिन आईबी जो देश की खुफिया जांच एजेंसी है उसके मुताबिक दिल्ली को इस बार आतंकी संगठनों ने निशाना बनाने के लिए अपनी रैकिंग शुरू की है। इसी के चलते पूरी तरह से जो जांच एजेंसियां हैं वो भी मुकम्मल तौर से अपने इंतज़ाम किए हुए हैं और इसी के चलते पूरी तरह से जो दिल्ली पुलिस के जवान हैं मुस्तैद दिखाई दे रहे हैं। किसी भी तरह की कोई चूक ना हो इसके लिए विशेष यहाँ इंतज़ाम किए गए हैं। लेकिन आपको बता दें, पाकिस्तान हर बार की तरह अपने नाकामयाब, अपने नापाक मंसूबों को कामयाब बनाने के प्रयास हर बार करता है और हर बार मुंह की खाता है, हर बार उसके मंसूबे नाकामयाब होते हैं। इस बार भी ऐसा ही होगा क्योंकि दिल्ली पुलिस के जो जवान हैं पूरी तरह से मुस्तैदी दिखाते हुए अपना कर्तव्य निभा रहे हैं। कैमरामैन राम नरेश के साथ अली शरर, News India, दिल्ली।
तो पूरे देश में आज़ादी को लेकर तरह तरह के आयोजन हो रहे हैं। लाल किले की प्राचीर से पीएम narendra modi देश के नाम संदेश जारी करेंगे। आज़ादी का असली महत्व क्या है, अगर इस बात को समझना है तो देश की संसद से चंद किलोमीटर की दूरी पर रह रहे पाकिस्तान से आए हिंदू शरणार्थियों से सीखिए। हिंदू शरणार्थी कैंप से संवाददाता गौरव मिश्रा ने जायजा लिया है, दिखाते हैं आपको।
आज़ादी के कई मायने होते हैं, आज़ादी की तस्वीरें बहुत अलग होती हैं और हम जिस आज़ादी की तस्वीर को आज आपको दिखाने जा रहे हैं राजधानी दिल्ली के पाकिस्तान से आए हिंदू शरणार्थियों के कैंप की है। वैसे तो आप लोग जानते होंगे कि पाकिस्तान से आए हिंदू शरणार्थी दिल्ली के तीन कैंपों में रहते हैं, जहां इनकी अलग-अलग संख्या है। इस वक्त मैं मजनू के टीले वाले कैंप में मौजूद हूं और आप कैंप की हालत देखिए। रहने के लिए इस तरीके के जो छोटे-छोटे मकान हैं टीन सेट के, अपनी व्यवस्थाओं को किस तरीके से इन्होंने किया है। भगवा झंडे आपको दिखाई दे रहे हैं और ये सामने एक मंदिर, हालांकि जिस जगह से होकर के आए इनको अपने पूजा पद्धति का भी अधिकार नहीं मिलता था, क्योंकि ये हिंदू थे और हिंदू होने की सज़ा इनको लगातार पाकिस्तान में मिलती थी। लिहाजा पाकिस्तान से पलायन करके हिंदुस्तान पहुंचे पाकिस्तानी शरणार्थी आज किस तरीके से, ठीक खास करके अगर हम बात करें 15 अगस्त की तैयारियां कैसे कर रहे हैं, तो उसकी एक तस्वीर आपको दिखा दूं। ये कैंप में छोटे-छोटे बच्चे हैं, आप देख सकते हैं किस तरीके से जो ये बच्चे हैं यहाँ पर 15 अगस्त से पहले किस तरीके से जोश में लबरेज नजर आ रहे हैं। और ये तैयारी तकरीबन 3-4 दिन पहले से यहाँ पर की जा रही है। वैसे तो बड़े-बड़े मंच पर परफॉर्मेंस देने के लिए तमाम लोग अपनी तैयारियों को करते हैं, लेकिन मूलभूत परिस्थितियों के ना होने के बावजूद भी इस तरीके की तैयारी जोश में देखिए छोटे-छोटे बच्चे भारत माता की जय के नारे लगा रहे हैं। और अब हम बात करते हैं कि किस तरीके से ये तैयारी करते हैं, कितने दिनों से ये करते हैं। ये बताइए कि आज कौन से गाने पे ये बच्चे अपना परफॉर्मेंस देने वाले हैं, कौन सा गाना गा रहे हैं आप?
नन्ना मुन्ना राही।
बिल्कुल, तो नन्हा मुन्ना राही हूँ देश का सिपाही, उस गीत पर ये बच्चे गुनगुनाएंगे। शुरू करते हैं फिर।
नन्ना मुन्ना राही हूँ, देश का सिपाही हूँ, बोलो मेरे संग जय हिंद जय हिंद जय हिंद जय हिंद जय हिंद। रास्तों पे चलूँगा मैं डर डर के, चाहे मुझे जीना पड़े मर मर के, मंजिल से पहले ना लूँगा कभी दम, आगे ही आगे बढ़ाऊंगा कदम। सर इतना याद है।
बिल्कुल, ये, अ, मैं जानना चाहता हूं कि क्योंकि आप भी गाते हैं और बहुत अच्छा आप गाना गाते हैं, क्या तैयारी आपने की हुई है इस, अ, कैंप की तरफ से? अगर हम बात करें, कौन सा गाना है जो आपने तैयार किया है, वो गाना गुनगुनाइए।
हम ओ देश मेरे यहाँ प्रीत, यहाँ प्रीत की लत में।
बिल्कुल, बिल्कुल। बिल्कुल, आइए यहाँ बैठिए और ये आपके जो साथी हैं मैं चाहूँगा ये बजाएं और आप सुनाएं इसको।
नहीं सर।
चलिए शुरू करते हैं।
प्रीत की लत मोहे सर।
वो देश मेरे से शुरू करेंगे।
ठीक है। ओ देश मेरे तेरी शान पे सदके, कोई धन है क्या तेरी धूल से बढ़ के, तेरी धूप से रोशन तेरी हवा पे जिंदा, तू बाग है मेरा मैं तेरा परिंदा। है अर्जी दीवाने की जहाँ बोर सुहानी देखी, एक रोज़ वहीं मेरी शाम हो। कभी याद करे जो ज़माना, माटी पे मर मिट जाना, जिक्र में शामिल मेरा नाम हो। ओ देश मेरे तेरी शान पे सदके।
ये बताइए कि ये जब आप गाना गाते हैं, मैं आपसे जब बात कर रहा था आपने कहा कि मेरा कोई गुरु नहीं है, हम यहाँ आए और मोबाइल से सीखना शुरू किया। मोबाइल में कब से देख, देख रहे थे इस गाने को और पूरी, पूरी प्रैक्टिस आपने की, एक एक लाइन आपको याद है?
ये सर मैं जब दीदी कह रही थी यहाँ प्रोग्राम करा रही थी, उसी टाइम मैंने मोबाइल से
तब से ही मतलब आपको लगा कि सीखना चाहिए?
हाँ सीखना चाहिए, और मैं मोबाइल से देखता रहा और लाइन लिखता रहा, लिखता लिखते लिखते याद हो गया।
लिखते लिखते। क्या नाम है आपका?
मुकेश।
मुकेश ने इस गाने को याद किया है। आप लगातार इस्कॉन मंदिर हो या अन्य जगहों पे जाते हैं, और ये जो है इसका क्या नाम है इस इंस्ट्रूमेंट का?
इसको तुम्बा बोलते हैं।
तुम्बा बहुत बढ़िया आप बजाते हैं। मैं चाहूँगा बजा करके एक तुम्बा पे आप कुछ संगीत सुनाइए आज। हाँ बिल्कुल, जल्दी जल्दी जल्दी।
ओके। हरे कृष्णा हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम।
ये जो इस्कॉन में ये आप, आप जाते हैं, कितने लोग वहाँ रहते हैं और जो सुनने वालों की भीड़ रहती है, कितने लोग रोज आते हैं?
ये प्रभु जी वगैरह रहते हैं वहाँ, माता जी वगैरह, मतलब कम से कम 200 300 500 बंदे हो सकते हैं, मतलब नाचते हैं कीर्तन में, जो भजन करते हैं हरे कृष्णा का।
यहाँ के मंदिर में भी पूजा पाठ होती होगी तो आपने बड़े वो भी भजन भी तैयार किए होंगे।
जी, हम बजाते हैं मंदिर में भी कीर्तन।
कितने, कितने साल हो गए इसको करते हुए, मतलब सीखा भी आपने और सुनाना बजाया भी, गा, गाया भी?
ये तो हम अभी स्टार्ट मंदिर जब बना था हो गए 3 4 5 महीने हो गए यहाँ से अभी।
कोई ऐसा भजन जो आप रोज गाते हो, शुरुआत आपने उस, उसकी ही की हो, तैयारी उसकी हो?
हम तो कृष्ण भगवान के भजन गाते हैं। ये जो ये हो गया श्री कृष्णा चैतन्य प्रभु।
एक भजन जरा मैं चाहूँगा इस आज़ादी के अवसर पे एक भजन आप सुनाइए, कोई तैयार हो तो।
भजन तो याद नहीं है हमें तो,
कौन सा गाना है फिर आपको याद है?
गाना तो याद है पर ये शाहरुख खान का गाना है जो रोम रोम है।
कौन सा गाना वही? अच्छा चलिए गाइए गाइए।
रोम रोम तेरा नाम पुकारे, एक हुए दिन रैन हमारे, हमसे हम ही छिन गए हैं, जब से देखे नैन तिहारे। सजदा
तो ये प्रैक्टिस की है या मतलब आपने भी मोबाइल से ही सीखा है?
मोबाइल से सब सीखते हैं, गुरु तो ऐसा ही नहीं है हमारा।
क्या नाम है आपका?
मेरा नाम शोभराज है।
शोभराज, ये जो गाने हैं मोबाइल से आपने सीखा और रिहर्सल कितने दिनों से कर रहे थे इसको गाने की कोशिश कब से?
हम रिहर्सल नहीं करते, बस गाने सुनते हैं और बस कभी कभी गा लेते हैं।
बिल्कुल, कभी-कभी गा लेते हैं। और जिस तरीके से इन लोगों की तैयारियां हैं, इसी मतलब कम संसाधनों में, सीमित संसाधनों में ये तैयारी करते हैं। छोटे-छोटे बच्चे आपको ये नज़र आ रहे हैं, इन बच्चों को यहीं पर पढ़ाया भी जाता है, इनको शिक्षा दी जाती है। खास करके भारत के अंदर जब से ये आए हैं तो किस तरीके से जो भारतीयता है उसके बारे में बताने का काम किया जाता है। और तमाम मौके ऐसे होते हैं जब पाकिस्तान से आए इन हिंदू शरणार्थियों को अपने देश के अंदर तमाम ऐसी विविधताओं के बारे में बताया जाता है जो बहुत कम स्कूलों में भी सीखने को मिलता है। और निश्चित तौर पे इस तरीके की तैयारियां और इस तरीके की आज़ादी की तस्वीरें देश भर से आ रही होंगी, लेकिन ये तस्वीरें अपने आप में बेहद खास हैं। कैमरामैन मनीष के साथ गौरव मिश्रा, News India, दिल्ली।
तो स्वतंत्रता दिवस की तैयारियां तो आपने देखी, लेकिन कल पूरा देश जब स्वतंत्रता दिवस समारोह में शामिल होगा, हर जगह आपको तिरंगा ही तिरंगा नजर आ, आ, आएगा। और इसके अलावा आजादी का ये पर्व मनाता हुआ पूरा देशवासी गर्व से कहेगा वंदे मातरम। चलिए इसी के साथ इस खास पेशकश में अभी के लिए बस इतना ही। बाकी की तमाम खबरों के लिए आप बने रहिए News India के साथ। नमस्कार।